Hello students, आज के वीडियो लेक्चर में हम class 11 के chemistry के question paper को देखेंगे 2018 का। It is of HBSE। Okay, अब हम इसको देखते हैं। मैं इसको फास्टली मूव कर रही हूँ क्योंकि मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहती हूँ कि हम ये question paper करने वाले हैं, सिर्फ आपको शो कर रही हूँ। और उसके बाद में हम नोटबुक पे इन सभी क्वेश्चंस और आंसर्स को देखेंगे। ये क्वेश्चंस मैं आपको सिर्फ इसीलिए दिखा रही हूँ कि मैं ये वीडियो बना रही हूँ और मैंने अब की बार नोटबुक में क्वेश्चंस भी लिखे हैं और आंसर्स भी लिखे हैं। सो, हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने क्वेश्चंस भी लिख रखे हैं। तो आप सिर्फ इसका आउटर व्यू देख लीजिए। अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट
बुक और पेन के साथ आ चुकी हूँ और इसमें देखिए मैंने क्वेश्चंस भी लिख रखे हैं और आंसर्स भी लिख रखे हैं। 2018 HBSE chemistry. Question number 1, the number of pi bonds in C2H2। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2। अगर आपको क्वेश्चंस ऑप्शंस का ना पता हो तो जो मैंने पहले वीडियो बनाई है, यानी कि इससे जस्ट पहले जो आपको शो किया है उसमें आप चेक कर लेना, उसमें मैंने आंसर्स को शो नहीं किया। और इसमें आपको एक्सप्लेनेशन दूँ तो इसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होते हैं। इसका स्ट्रक्चर होता है ये ट्रिपल बॉन्ड एच एच, तो इसमें ये दो तो हो गए पाई बॉन्ड और एक हो गया यहाँ पे sigma bond. Then question number 2, number of significant figure in 2.005, answer हो जाएगा 4। Next question, which is smallest, इन चारों में से हमें स्मॉलेस्ट बताना है तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Then question number 4, what which one has zero value of dipole moment, answer हो जाएगा C option, C C L four. Question number 5, in the following superoxide is, इनमें से सुपरऑक्साइड कौन सा है? Option C K two O K O two. ये ऑप्शंस दे रखे हैं इसमें, इसका आंसर हो जाएगा C. Question number 6, conjugate acid for Bronsted base is, conjugate acid बताना है, इट मीन्स सी क्या है बेस, और बेस क्या करते हैं एच प्लस को एक्सेप्ट करते हैं। इसमें एच प्लस और ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा H two C O three. Question number 7, oxidation number of chromium in C R two O seven two negative ion, answer हो जाएगा ऑप्शन डी प्लस सिक्स। इसमें ये बहुत बार रिपीट होता है, इसको तो आप याद ही रख लीजिए कि इसमें क्रोमियम की क्या होती है प्लस सिक्स होती है, plus six. Then question number 8, which carbonate is thermally most suitable, इनमें से कौन सा थर्मली मोस्ट स्टेबल, तो option C B A C O three. Then question number 9, in which of the following water gas, कौन सी वाटर गैस है, तो इसका आंसर हो जाएगा option B C O plus H two.
इसमें आप इसको, आपको याद ना रहते हो तो ऐसे याद रख सकते हो। देखो वाटर क्या होता है, एच टू ओ, इसमें दो एच की जरूरत पड़ेगी, एक ओ की जरूरत पड़ेगी। तो कई बार इसमें ऑप्शन मिलता है C O two plus H two, C plus H two O, इस तरह के क्वेश्चन, इस तरह के ऑप्शन हो तो उसमें आप देख लेना। देखो आपको एक ऑक्सीजन की जरूरत है वाटर में और दो हाइड्रोजन की, तो इसमें ऐसे आप चेक कर सकते हैं। Question number 10, electrophile is, electrophile कौन से होते हैं जिनको इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है। तो जो पॉजिटिव चार्ज होगा उसी को इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी, तो आंसर हो जाएगा option number D, C H three positive. इस, अ, जो मैंने बायो के क्वेश्चंस बनाए थे, बायो के आंसर्स की वीडियो बनाई थी प्रीवियस ईयर की, उसमें मैंने क्वेश्चंस नहीं लिखे थे, मुझे लगा कि बच्चों को प्रॉब्लम आ रही होगी, तो अब की बार मैंने क्वेश्चन और आंसर दोनों लिख दिए हैं। अगर उसमें मैं क्वेश्चंस भी साथ लिख देती तो शायद आपको कम प्रॉब्लम आती, बट इसमें मैंने क्वेश्चंस भी साथ लिख दिए और आंसर्स भी साथ लिख दिए। आपको बार बार में, अ, यूँ देखने की जरूरत नहीं कि ये क्वेश्चन था, इसका ये आंसर है, मुझे भी ठीक लगा, ये मेरे लिए भी कंफर्टेबल है और आपके लिए भी। देन क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। What is hybridization of boron in diborane? Answer हो जाएगा S P three. Question number 12, इसमें बेन जब ये जिंक के साथ रिएक्ट करता है हीट के प्रेजेंस में तो एक पी कंपाउंड फॉर्म होता है। तो हमें बताना है कि पी क्या है। पी क्या है? बेंजीन, बेंजीन फॉर्म होगा इसमें। ये एक रिएक्शन भी आपको याद हो गई कि फिनोल के साथ फिनोल प्लस जिंक अगर हीट देंगे तो आप बेंजीन बना सकते हैं, benzene. Then question number 13, define surface tension, what is the effect of temperature on surface tension. यहाँ से 2 मार्क्स के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, अभी तक 1 मार्क्स क्वेश्चन थे, अब 2 मार्क्स क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। अब ये तो आउट ऑफ सिलेबस है तो हम नहीं कर रहे हैं इसको, हमारे सिलेबस में नहीं आएगा, क्यों टाइम वेस्ट किया फिर इस पर। देन क्वेश्चन नंबर 14, कैलकुलेट मास परसेंट, ये भी 2 मार्क्स का था और ये भी हमारे सिलेबस से नहीं है। अब की बार कोविड के कारण हमें इतने क्वेश्चन से छूट मिल गई है। इसमें आगे भी बहुत सारे मैं आपको सारे दिखाऊंगी। देखो मैंने आपके लिए कितनी मेहनत की है और इसमें बहुत मेहनत लगती है भाई सच में, सारे क्वेश्चंस लिखने, उनके सभी के आंसर्स ढूंढने और उसके बाद में उनकी वीडियो बनानी, उसको एडिट करना, उसको अपलोड करना, काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी मेहनत लगती है। प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी ले सकें। और हम हर एक सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को अपलोड करेंगे, जैसे कि इंग्लिश, chemistry, फिजिक्स, बायोलॉजी, इनके तो हो चुके हैं एग्जाम, फिर इनके नहीं करें। चलो कंप्यूटर, हिंदी का मैं नहीं कर सकती क्योंकि हिंदी मुझको नहीं आती, मैं कंप्यूटर का करूँगी। और हाँ, हम क्वेश्चन नंबर फोर फिफ्टीन में आ चुके हैं, तो चलो 15 का क्वेश्चन देखते हैं। Concentration of hydrogen ion in an acid is 4.8 into ten की पावर माइनस थ्री एम। ये भी 2 मार्क्स का क्वेश्चन है, इसकी पीएच बतानी है। पीएच क्या होती है? Is minus log of 4.8 into ten की पावर माइनस थ्री, ये माइनस लॉग होता है। ओके, तो इसको ऐसे सॉल्व कर लेंगे हम। तो सॉल्व करने के लिए आपको लॉग के फॉर्मूले आने चाहिए। अ, देखो इसमें इन दोनों को पहले अलग-अलग कर लेंगे, फिर लॉग 4.8 की जगह हम लॉग 5 की वैल्यू ले लेते हैं जो होती है 0.68। कोई फ़र्क नहीं पड़ता इतनी आगे पीछे करने से। 5 की वैल्यू होती है 0.68, वो हमने यहाँ पे पुट कर दी और लॉग में 3 आगे आ जाता है, तो 3 इंटू और लॉग 10 की क्या वैल्यू होती है 1, 1, और ये माइनस कर देंगे क्योंकि माइनस का था माइनस लॉग, तो यहाँ पे माइनस है और ये इसका आंसर हो जाएगा 2.302, 2.32। Then question number 16, define Gibbs energy and energy of vaporization. ये आप गिब्स एनर्जी यहाँ से पढ़ लेना। अ, वैसे इसमें पूरे में लिख क्या रखा है, जो इस फॉर्मूले में बताया है, delta G is equal to delta H minus T delta S. Delta H है change in entropy, change in enthalpy, delta S change in entropy, T absolute temperature. और यही इस, अ, डेफिनेशन में बता रखा है, आप वीडियो को पॉज करके फिर इसको रीड कर लेना। देन एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन, इसको ऐसे डिनोट करते हैं और इसमें आप रीड कर लेना कि भाई एक मोल को वेपोराइज करने के लिए जितनी हमें हीट कांस्टेंट टेम्परेचर के ऊपर, स्टैंडर्ड टेम्परेचर के ऊपर और स्टैंडर्ड प्रेशर के ऊपर, एक बार जो प्रेशर होता है वो स्टैंडर्ड प्रेशर होता है, उस पर जितनी हीट रिक्वायर होगी 1 मोल को वेपोराइज करने के लिए उसे हम एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन बोलेंगे। इसे रीड कर लेना वीडियो को पॉज करके। Then question number 17, what do you understand by terms ideal gas and real gas. Ideal gas और रियल गैस क्या है ये बताना है। तो आइडियल गैस विच ओबे, इसमें जो मेन मेन चीजें हैं उनको अंडरलाइन कर रही हूँ मैं। Obey gas law under all conditions, under all conditions of pressure and temperature, obey ideal gas equation. Ideal gas equation ये होती है। ओबे गैस लॉ, ये भी गैस लॉ को ओबे करता है, बट कब करता है, जब लो प्रेशर हो और हाई टेम्परेचर हो। ये हर टेम्परेचर या हर प्रेशर के ऊपर नहीं करता, इसके लिए कुछ फिक्स कंडीशंस होती हैं। देन इक्वेशन, इक्वेशन कौन सी फॉलो करता है, वंडर वॉल इक्वेशन फॉलो करता है। ये इक्वेशन है, इसे हम वंडर वॉल इक्वेशन बोलते हैं, बट ये आपको लर्न करने की कोई नीड नहीं है। Question number 18, uses of plaster of Paris. This is out of syllabus, so not need to do. Question number 19, explain common ion effect with example. Common ion effect क्या है? If strong electrolyte having a common ion is added to solution of a weak electrolyte which ionizes to small extent, then ionization of weak electrolyte. ये सारी डेफिनेशंस मैंने एनसीईआरटी से लिखी हैं, तो इनमें कोई भी मिस्टेक नहीं हो सकती, ना इन क्वेश्चंस में कोई मिस्टेक है, तो आप इन्हें चेक कर लेना अच्छे से। ओके, देन क्वेश्चन, इसकी ये एग्जाम्पल है, इसका एग्जाम्पल भी पूछा था विद एग्जाम्पल, तो इसका एग्जाम्पल है ये।
Then question number 20, what is acid rain, give consequences. Acid rain क्या है और ये आउट ऑफ सिलेबस है तो हम इसे नहीं कर रहे हैं। Question number 21, explain inert pair effect, tendency of two, ये 3 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो गए, 3 marks questions. Tendency of two outermost electron in the s orbital to remain unshared in bond. ये आप इसमें से पढ़ लेना, मैं आपको शो शो कर देती हूँ ये, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, कोई नहीं देखेगा फिर उसको। यहाँ से आप रीड कर लेना इसको। हाँ, और मुझे आपसे एक क्वेश्चन भी पूछना था कि जैसे मैंने बायो की वीडियो बनाई थी, मैं उस तरीके से वीडियो बनाऊं कि भाई साइड में बुक भी रख लूँ, बुक से क्वेश्चन दिखाऊं और नोटबुक में आंसर लिख के, या फिर question answer दोनों एक साथ लिखूं ताकि आपको बार बार में यूँ ना ढूंढना पड़े कि कहाँ पे क्वेश्चन है। तो आप मुझे कमेंट में बता देना कि मैं ऐसे साथ के साथ क्वेश्चन लिख के बनाऊं या फिर अलग से क्वेश्चन दिखाऊं और फिर अलग से आंसर दिखाऊं। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। डिफाइन मॉडर्न पीरियोडिक लॉ। इसमें जो मेन पॉइंट है उनको मैं हाईलाइट कर रही हूँ। Properties of element are periodic functions of, इसमें ये लाइन है ना, ये लिख देना तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। Are periodic function of their atomic number. यहाँ पे ये याद रखना एटॉमिक नंबर आएगा, एटॉमिक मास वगैरह कुछ मत लिख देना वरना आपको पूरे क्वेश्चन पे काटा लग सकता है। यहाँ पे एटॉमिक नंबर आएगा। Then question number two, sorry point two, shielding effect पूछ रहा है, इसको भी डिफाइन करना है। 3 मार्क्स के हैं, मीन्स ये भी 1 मार्क्स, ये भी 1 मार्क्स एंड ये भी 1 मार्क्स। शिल्डिंग इफेक्ट क्या है ये आप यहाँ से स्टडी कर लेना, मैं आपको शो शो कर रही हूँ। हाँ, और अगर इसकी जगह पे आ जाए स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या है तो भी आपको यही डेफिनेशन लिखनी है। शिल्डिंग इफेक्ट और स्क्रीनिंग इफेक्ट दोनों सेम है। It is the reduction of attraction between atomic nucleus and outermost electron due to presence of inner shell electrons. Then atomic radius क्या है? Main distance between the nucleus of an atom and outer electron cell is called, outer electron cell is called atomic radius. इसको कहने का क्या मतलब कि भाई एक ये एटम है, एक ये एटम है, यहाँ पे इनके न्यूक्लियस हैं, तो इनके न्यूक्लियस के बीच की जो डिस्टेंस है और उसका हाफ कर दें तो जो मिलेगा वो होगा atomic radius. Then next question 23, describe hybridization of SF6 molecule. SF6 के हाइब्रिडाइजेशन शो करनी है। देखो सबसे पहले आपको ऐसे इस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी आनी चाहिए। अगर आपको ये नहीं आती तो मुझे कमेंट में बता देना, इसके लिए मुझे एक अच्छी सी ट्रिक पता है, मैं आपको ट्रिक बता दूंगी। हाँ, फिर एस जो सल्फर है वो इसका सेंट्रल एटम होगा क्योंकि एस एक ही है और एफ सिक्स है, तो एस सेंट्रल एटम होगा और ये साइड एटम्स होंगे।
और ये ग्राउंड स्टेट में आखिरी आखिरी के एटम्स शो करते हैं जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसमें ये वाले एटम्स पार्टिसिपेट करेंगे। फिर एक्साइटेड स्टेट में जो ये इलेक्ट्रॉन्स थे यहाँ पे जो फिल कर रखे थे वो थ्री डी में चले जाते हैं। और फिर देखो हम इनको फिल करेंगे, मान लो इसने बॉन्ड बनाए, यहाँ पे एक एफ का इलेक्ट्रॉन आ गया, यहाँ पे भी एक एफ का इलेक्ट्रॉन आ गया, हाँ तो ऐसे इसने बॉन्ड बनाए। तो फिर आप यूँ देखो इसके हाइब्रिडाइजेशन क्या हो सकती है, एस, एक एस है तो एस, फिर पी थ्री, तीन पी भरे गए हैं तो पी थ्री, फिर डी कितने भरे गए हैं, डी ऑर्बिटल कितना भरा गया है दो, तो डी टू, हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी S P three D two. ये देखो यहाँ पे लिख रखी है S P three D two और इसका स्ट्रक्चर ये हो जाएगा। यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल हर जगह पे है, यहाँ पे ऐसे। Okay, then question number 24 देखते हैं। Enthalpy of formation of, uh, C four, C H four, C O two, H two. ये आप क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ लेना है, इसका मैं आपको आंसर बता देती हूँ कैसा आएगा। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एंथैल्पी ऑफ कंबशन होता क्या है। Amount of heat evolve when one mole of substance is completely burned. Heat evolve जब एक one mole substance completely burn हो जाता है, उसमें जो हीट इवॉल्व होती है उसे बोलते हैं एंथैल्पी ऑफ कंबशन। अब enthalpy of combustion of methane क्या होगी? सबसे पहले तो आपको ये लिखनी थी, मेरे को बाद में याद आई कि मैंने रिएक्शन तो लिखी नहीं, तो देख लेना। सबसे पहले आपको रिएक्शन लिखनी थी। इसको कंबशन करेंगे, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसको जलाया हमने तो सी ओ टू और वाटर बने। अब यहाँ पे फोर हाइड्रोजन थे, बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू और लगा दिया हमने। अब फॉर्मेशन हमें दे रखी है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दे रखी है इन सभी की, ये देखो ये दे रखी है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन से ही हम निकाल लेंगे। ये इसको ऐसे सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पे टू एच टू ओ थे हमारे पास और सी ओ टू एक ही था तो सी ओ टू ले लिया, और ये माइनस सी एच फोर इसलिए किया है क्योंकि सी एच फोर की एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन नहीं, यानी कि हमने इसको फॉर्म थोड़ा ना किया, इसको कम, इसकी कम्बिनेशन कंबशन किया इसका, तो फिर ये नेगेटिव साइन के साथ ले लिया और इसको जब सोल्व करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा। Okay, then question number 25, balance given equation by ion electron method in acidic medium. Ion electron method से एसिडिक मीडियम में इसको बैलेंस करना है, तो आयन इलेक्ट्रॉन मेथड के लिए आपको आयन्स और इलेक्ट्रॉन सभी के अलग अलग लेना पड़ेंगे। जिसके आयन का लें, सॉरी आयरन का लें, एफ ई का, तो ऑक्सीडेशन होगा। यहाँ पे एफ ई टू प्लस था, एफ ई थ्री प्लस हो गया, तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें जुड़ गया, सॉरी एक इलेक्ट्रॉन इसमें, हाँ इसमें से निकल गया, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया। फिर M N O four negative, इसका रिडक्शन हुआ है। तो आप सबसे पहले तो इतनी रिएक्शन के ऊपर फोकस करो।
यहाँ से हमने इसको एज इट इज उठा लिया। अब आप ये देखो यहाँ पे चार वाटर निकले हैं। चार वाटर कैसे निकले? क्योंकि यहाँ पे चार ऑक्सीजन थी तो चार ही वाटर बनेंगे। चार वाटर बनेंगे तो ऑक्सीजन नेगेटिव थी और ऑक्सीजन के ऊपर कितना चार्ज आता है? टू नेगेटिव आता है। तो फिर हमें एट हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी पॉजिटिव चार्ज की, तो इसीलिए हमने यहाँ पे एट हाइड्रोजन और ऐड कर दिया। अब इसको बैलेंस करने के लिए, अब इस रिएक्शन को बैलेंस करेंगे तो उसके लिए दोनों साइड टू प्लस चार्ज कर लेंगे हम। टू प्लस चार्ज करने के लिए हमने इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करने पड़ेंगे क्योंकि पॉजिटिव चार्ज इसमें ज़्यादा है। तो इसमें देखो कितने नेगेटिव हो गए, six negative plus eight positive, means यहाँ पे भी टू पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे भी टू पॉजिटिव चार्ज है। देन आयरन को बैलेंस करेंगे दोनों साइड। आयरन को बैलेंस करने के बाद में दोनों रिएक्शंस को मिक्स कर देंगे और ये बैलेंस रिएक्शन आ गई by ion electron method. Then question number twenty six देखते हैं, what do you mean by ten volume of H two O two, give two uses. तो ये सिलेबस से बाहर है, हम इसको नहीं करें, this is out of syllabus. Question number twenty seven, अभी फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आ गए यहाँ से। अब फाइव मार्क्स के सारे करवा, करवाने लगे ना तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, तो मैं इसमें से कुछ कुछ करवा रही हूँ और कुछ कुछ आप खुद से कर लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में ए पार्ट क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है इनकी। तो फिर मैं फिर से वही कहूँगी कि अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद नहीं रहती कि पहले एस आएगा या फिर पी आएगा क्या आएगा, तो आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं उसकी ट्रिक भी अपलोड कर दूंगी। इसको याद करने की एक ट्रिक है मेरे पास, अगर आपको चाहिए हो तो मेरे को बता देना। हाँ, फिर इसमें इलेक्ट्रॉन्स फिल कर देंगे, आपको पता ही होगा एस में टू इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं और डी में टेन इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। तो उसी तरीके से हम इसमें फिल कर देंगे। देन बी देखते हैं, describe magnetic orbital quantum number, ये आप चेक कर लेना। अगर मैं सारे आंसर्स इस वीडियो में बताने लगी तो इसमें बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो जाएगी। अगर आपको जो मैं छोड़ रही हूँ एक दो क्वेश्चन उनके भी आंसर्स चाहिए हो तो मुझे बता देना, मैं उनके भी वीडियो अपलोड कर दूंगी। अब इसके और में ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था, ये इतना ए और बी पार्ट। इसके और में भी एक क्वेश्चन है, calculate the frequency of yellow light of wavelength seven fifty N M. Then इसका बी पार्ट है एक्सप्लेन ऑफ बाउ रूल। आप इसको जो भी प्रोनाउंसिएशन करें वो कर लेना, ठीक है। अब ये कहता है कि ग्राउंड स्टेट में अगर कोई भी एटम है, the orbitals are filled in order of increase energies, यानी कि कोई भी ग्राउंड स्टेट में एटम है तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे वो इंक्रीजिंग एनर्जीज के अकॉर्डिंग भरे जाएंगे।
Then question number 28 देखते हैं। Discuss principle of estimation of sulfur present in organic compound. This is out of syllabus, तो हम इसको नहीं कर रहे हैं। Then बी पार्ट, इसी क्वेश्चन का बी पार्ट था और वाले का कि इनके आई यू पी ए सी नेम लिखने थे, तो मैंने आपको लिख के यहाँ पे शो कर दिया और एकदम 100% करेक्ट है, इनमें कोई मिस्टेक नहीं है। और आप इनको सभी को चेक कर लेना। मैंने सारे क्वेश्चंस खुद से ढूंढ के लिखे हैं, तो इनमें बहुत मेहनत लगती है भाई। प्लीज़ इन हमारी वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि हम इंग्लिश, chemistry और कंप्यूटर इन सभी के वीडियो अपलोड करें तो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। ये कहता है, ये भी 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, 5 मार्क्स का। अ, इसके फर्स्ट पार्ट में कहता है कि मैक-, मार्कोनिव रूल और ओजोनोलाइसिस बताओ, और इसी का ही डिस्कशन कर लेते हैं हम पहले। मार्कोनिव रूल क्या होता है? ये कहता है कि मार्कोनी अकॉर्डिंग टू, आगे आप खुद से लिख लेना जो हर, जो हर क्वेश्चन में लाइन लिखी जाती है कोई भी क्वेश्चन में। According to Markovnikov rule, negative part of adding molecule get attached to that carbon atom of double bond which possess lesser number of hydrogen atom. Means अगर कोई बाहर से नेगेटिव पार्ट आ रहा है और यहाँ पे दो कार्बन डबल बॉन्ड हैं, तो फिर ये उसी के पास जाएगा नेगेटिव पार्ट जिस पे कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम होंगे। देन ओजोनोलाइसिस देख लेते हैं। Ozonolysis organic reaction in which alkene और alkyne are cleaved with ozone. Ozone की सहायता से इनको ब्रेक किया जाता है एल्कीन और एल्काइन को, तो उसे हम ओजोनोलाइसिस बोलते हैं। देखो इसमें ये एल्कीन थी, ओजोन ऐड कर दी, तो फिर इस बॉन्ड को, ये दोनों बॉन्ड टूट गए। देखो ऐसे था ये, है ना, तो इन दोनों बॉन्डों को तोड़ के हमने यहाँ पे तो एक कॉमन ऑक्सीजन लगा दी, तीन ऑक्सीजन थी हमने तीनों इसमें सेट करनी है, और एक एक यहाँ पे लग गई, इनके बीच में कोई बॉन्ड नहीं रहा, और यहाँ पे ये तीनों ऑक्सीजन हमने यूज कर ली। और फिर यहाँ पे जो बॉन्ड पहले से बने हुए थे वो हैं ही, हर एक कार्बन के चार बॉन्ड हैं, आप देख लीजिए। देन जिंक, वाटर, जेडएनओ ये डाल देंगे तो फिर इसमें ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक हो जाएगा और ये अलग-अलग हो जाएंगे। आखिर में क्या बना, एल्डिहाइड और कीटोन। आखिर में एल्डिहाइड और कीटोन बन जाएगा। और इसके और में भी है एक क्वेश्चन, उसको देख लेते हैं। Explain ortho and para, ortho and para and meta directing group. कौन कौन से ऐसे ग्रुप होते हैं जो ऑर्थो मेटा और पैरा इन पे डायरेक्ट करते हैं। देखो ऑर्थो एंड पैरा, इस पे डायरेक्टिंग ग्रुप, इसका मतलब क्या होता है सबसे पहले पता होना चाहिए। ये वो ग्रुप होते हैं जो आने वाले कंपाउंड को ऑर्थो और मेटा पोजीशन के ऊपर लगा देते हैं, which put incoming compound on the ortho और मेटा पोजीशन। इसके एग्जाम्पल हो गए कौन कौन से ऐसे पार्ट हैं जो ऑर्थो और मेटा पोजीशन के ऊपर लगाते हैं, तो वो ये होते हैं ये। और देन जो मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप हैं जो इनकमिंग ग्रुप को मेटा पोजीशन के ऊपर लगा देते हैं उसे हम मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप बोलते हैं। और इसके एग्जाम्पल हो गए ये, ये सारे मेटा के ऊपर लगाते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। इसी का बी पार्ट है ये, जो हमने अभी देखा है कि ऑर्थो मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप, उसी का बी पार्ट है। कन्वर्ट द फॉलोइंग, इनको कन्वर्ट करना था। जो मैं, जो मैंने ब्लैक पेन से लिख रखा है वो दे रखा था, और जो हमने ब्लू पेन से लिखा है वो हमें बताना था। इनके कन्वर्ट में हमें कौन कौन सी चीज़ें यूज होंगी और आखिर में क्या क्या बनेगा, क्या यूज करना है और क्या बनाना है। देखो सबसे पहली रिएक्शन में तो हमने के एम एन ओ फोर ऐड किया और वाटर ऐड किया, आखिर में हमें के ओ एच और टू एम एन ओ टू मिल गया। सेकेंड रिएक्शन में हमने कंसनट्रेटेड H two S O four use किया, जो कि एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, उसने वाटर को रिमूव कर दिया, वाटर निकल गया। देन थर्ड पार्ट, इसमें हमें इतना दे रखा था और यूँ बताना था इसके अलावा और क्या क्या बनेगा। तो इसमें एच टू ओ और के बी आर बनता और इसमें के बी आर, इसमें हम के ओ एच ऐड कर देते हैं। के ओ एच ऐड करेंगे तभी तो यहाँ पे के ओ आर बनेगा। तो ये ऑर्गेनिक की रिएक्शंस थी और ये हमें करनी थी। और ऑर्गेनिक के रिएक्शंस में आपको यूँ याद रखना पड़ेगा कि कौन कौन सी चीज़ें आपने ली थी और क्या क्या आपको मिला। शायद वीडियो थोड़ी ब्लर आ रही है बट कोई नहीं, अब तो हमारा हो ही गया। यस, और मैं लास्ट में एक ओवरव्यू करवा देती हूँ कि हमने अभी अभी क्या किया है। तो इनमें, इनको बनाने में बहुत मेहनत लगती है भाई। प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप आगे 2019, 2020 इनकी वीडियोस को भी चेक कर लें। शायद मैं 2017 की वीडियो के आंसर्स तो अपलोड नहीं कर पाऊँगी क्योंकि अभी इंग्लिश के पेपर के भी करने हैं, इंग्लिश का पेपर भी आ गया है। सो 2017 के नहीं हो पाएंगे क्योंकि उससे 2017 से आते भी बहुत कम है, बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं उसमें से। अगर रिपीट होते हैं तो वो भी लास्ट थ्री इयर्स में से हो जाते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि फिर भी कर सकूँ, अगर आ, शायद से तो नहीं कर पाऊँगी क्योंकि इंग्लिश के भी करने हैं और chemistry के भी करने हैं क्योंकि दोनों के एग्ज़ाम बिल्कुल पास आ चुके हैं। सो, इसमें देखो कितना लिखना पड़ता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है भाई। प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।